नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। गलवान जैसी हिमाकत फिर से हुई है। गलवान में भी जो चीन के सैनिक थे उन्होंने धोखे से भारतीय सीमा में घुसने की कोशिश की थी, एलएसी के पास घुसपैठ करने की कोशिश की थी और अरुणाचल प्रदेश के तवांग में फिर वैसी ही हिमाकत हुई है, वैसा ही दुस्साहस हुआ है। इस बार चीन के करीब 300 सैनिकों के बारे में जानकारी मिली है कि वो एलएसी के काफ़ी पास आ गया और करीब साढ़े सत्रह हजार फुट की ऊंचाई पर उसने एक चोटी पर जहां भारतीय चौकी थी उस पर कब्जा करने की कोशिश की और जानकारी ये है कि भारतीय सैनिकों ने उसे विफल कर दिया। विफल ही नहीं कर दिया बल्कि जो चीन के सैनिक थे उनको वापस खदेड़ दिया। पूरी घटना क्या है इसके बारे में तो हमारे जाने माने रक्षा विशेषज्ञ, टेरिटोरियल आर्मी के पूर्व चीफ और युद्ध सेवा मेडल से अलंकृत Maj Gen AK Siwach sir बताएंगे। सिवाच सर मेरे साथ जुड़ गए हैं। सिवाच सर, बहुत स्वागत है, नमस्कार।
नमस्कार चौधरी साहब।
सिवाच सर, ये पूरी घटना एक्चुअल में है क्या? क्योंकि अभी पूरी तरीके से चीज़ें सामने आई नहीं हैं। रक्षा मंत्रालय ने भी अधिकृत तौर पर अभी कोई बयान जारी नहीं किया है क्योंकि पार्लियामेंट चल रही है, तो लोग जानना चाहते हैं कि घटना क्या है।
हाँ बिल्कुल, देखो चौधरी साहब, ऐसा है कि आपको, हमारे व्यूअर्स को पता है कि किस प्रकार से चीन अप्रैल मई 2020 को आया तीन डिवीजन लेके लद्दाख के अंदर, और उसके बाद रिलेशन जो थे बहुत ज़्यादा स्ट्रेन हो गए। भारत ने भी within one month mirror image deployment कर ली। इसका मतलब भारत ने एक तीन डिवीजन से ज़्यादा अपनी फौज ईस्टर्न लद्दाख में लेके आए, अच्छे से अच्छे हथियार लाए, चाहे M triple seven ultralight howitzer है, चाहे के नाइन वज्रा है, टी नाइन्टी हमारे जो टैंक्स हैं, T seventy two tank, air power भी डिप्लॉय होगी। तो ऐसे में जिस प्रकार से भारत की फौज ने दिखाया कि, कि जिस तरीके से डिप्लॉय हो सकती है, उसको एक टाइम बाउंड किया। मगर हमने ये ध्यान दिया कि ये लद्दाख में ही नहीं, ये लद्दाख के बाद सेंट्रल सेक्टर जो हिमाचल और उत्तराखंड है और ईस्टर्न सेक्टर जो कि अरुणाचल प्रदेश, वहां पर भी हमने अपनी डिप्लॉयमेंट को बढ़ाया, क्योंकि जिस प्रकार से चीन आया उसके ऊपर हमें विश्वास करना बड़ा मुश्किल है। और फिर आपको पता है जून 2020 के अंदर गलवान हुआ, वहां पर हमने इनको एक प्रकार ईंट का जवाब पत्थर से दिया। हमारे तो 20 जवान शहीद हुए, उस बगैर 100 से ज्यादा चीनियों के मौत के घाट उतारा। और सबसे इंपॉर्टेंट है उनतीस तीस अगस्त को जो 2020 को हमने क्लास रेंज को पकड़ लिया, जो कि एक गेम चेंजर था, फोर्स मल्टीप्लायर था, जिससे चशूर मोल्दो बॉल हमारे साथ आ गया। मगर वो अलग बात है कि बातचीत करने के साथ हमें उसको लेन देन करना पड़ा। मगर ये भी सच्चाई है कि हम जो नॉलेज मिलती जा रही थी कि चीन जो है अपना इंफ्रास्ट्रक्चर लद्दाख के साथ साथ अरुणाचल में भी बहुत बढ़ा रहा है, और इसलिए भारत की जो फौज थी लद्दाख के साथ साथ अरुणाचल और सेंट्रल सेक्टर में चौकन्नी थी, क्योंकि कुछ एक समय से चीन ने अपने गांव जो हैं बनाए हैं लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में, ज्यादातर अरुणाचल की तरफ बनाए हैं जो कि गांव नहीं डिफेंडेड लोकेलिटी हैं। उसके बाद अपना इंफ्रास्ट्रक्चर ज्यादा डेवलप किया, लॉजिस्टिक सप्लाई जो डिपो है सबसे बड़ा बनाया उसने तिब्बत ऑटोनॉमस रीजन के अंदर, हेलीपैड बनाए, एयरफील्ड बनाए, अच्छे से अच्छे हथियार वो लेकर आए। उनका मकसद अभी था क्या? देखो ये किया क्यों, पहले तो ये समझना चाहिए ये समय क्यों चूज किया और क्या क्या किया इन्होंने। सच्चाई यह है कि अभी जो हालात हैं चीन में वो काफी नाजुक है। चीन के अंदर एक प्रकार से बहुत ज्यादा विद्रोह हो रहा है शी जिनपिंग के अगेंस्ट, जिस प्रकार से उन्होंने कोविड जीरो पॉलिसी फॉलो की है। इसी प्रकार से इकोनॉमी बहुत खराब है चीन की, वहां पर इन्फ्लेशन डबल फिगर पे है, मारा मारी चल रही है, सप्लाई चेन वहां से उठ के दूसरे देशों में जा रही है, वियतनाम, इंडोनेशिया और भारत में। ऐसे में कहीं ना कहीं शी जिनपिंग ऐसा कुछ करेंगे, ये आशंका थी कि वो डाइवर्ट करे अटेंशन पब्लिक की, तो वो दो जगह कर सकते थे, या तो वो ताइवान पे करते या वो भारत की तरफ करते। ताइवान पे करना उनके लिए थोड़ा मुश्किल अब था, क्योंकि जो जिस प्रकार से साउथ चाइना सी में नेवी का जमावड़ा अमेरिका ने बढ़ा लिया है, USS Nimitz, USS Ronald Reagan aircraft carrier group है, तो ऐसे में भारत को पहले आशंका थी कि कुछ ना कुछ चीन हिकामत करेगा लद्दाख से अरुणाचल और स्पेशली अरुणाचल में, क्योंकि लद्दाख में उसको पता था कि भारत की फौज बहुत चौकन्नी है, जिस प्रकार से हमने इनको मुंह तोड़ जवाब दिया था गलवान में और क्लास रेंज में। तो ऐसे में यांगसे जो जगह है जहां पर चीन के 300 से जवान आए हैं, वो तवांग के एरिया में है। तवांग एक बहुत इंपॉर्टेंट जगह है, क्योंकि तवांग एक रिलीजियस प्लेस तो है बुद्धिस्ट के लिए, वो एक ऐसी जगह है अगर चीन उसको पकड़ता है तो उसके लिए बहुत आसान हो जाता है असम तक आना या भूटान के अंदर जाना। इसको मद्देनजर रखते हुए ये यांगसे एक ऐसी जगह है जहां इस तवांग एरिया में वो भारत के पास है और हम डोमिनेट करते हैं। इसको पकड़ने की उसने कोशिश की है, 300 से ज्यादा जवान लेके आया है और नॉर्मली जो पेट्रोल होती है वो 10 से 15 20 से ज्यादा नहीं होती। अगर 300 जवान थे, वेल इक्विप्ड थे, वेल आर्म थे, तो उसकी उसकी जो मंशा थी कि किसी प्रकार से ये जो यांगसे की पोस्ट है इसको कब्जा किया जाए। वो अलग बात है, भारत की फौज चौकन्नी थी, भारत की फौज ने ईंट का जवाब पत्थर से ही नहीं दिया कि ज्यादा सैनिक उनके घायल किए और उनके पीछे पीछे हटना पड़ा। तो सच्चाई यह है कि चीन के ऊपर भरोसा करना खतरे से खाली नहीं है और इसलिए भारत की फौज हरदम चुकन्नी रहती है। अब जैसे जैसे सिचुएशन बिल्डअप होगी, चीन के ऊपर हमारा विश्वास जाता जा रहा और और भी सिचुएशन खराब होने के चांसेस हैं। उसकी तीन चार पॉलिटिकल रीजन भी हैं। कहीं ना कहीं वो ये देख रहा है कि भारत और अमेरिका की जो रिलेशन बढ़ते जाने, स्ट्रेटेजिक रिलेशन, वो नहीं चाहता ये बढ़े। दूसरा, जिस प्रकार से भारत की छवि बढ़ रही है पूरे वर्ल्ड के अंदर, स्पेशली जो प्राइम मिनिस्टर मोदी, वो एक उभर के आ रहे इंटरनेशनल लीडर, और जिस प्रकार से जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी भारत को मिल गई है और भारत ने एक साल रहना है, तो मुझे लगता है ये कुछ एक फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से उन्होंने ये किया यांगसे के अंदर। और मगर वो अलग बात है, भारत की फौज चौकन्नी थी और भारत की फौज ने उनको पीछे ही नहीं धकेला, उनके जवानों को भी काफी उनको घायल किया। चौधरी साहब।
सिवाच सर, क्या ये मान लिया जाए कि अभी हाल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और शी जिनपिंग की एक छोटी सी मुलाकात डिनर के मौके पर हुई थी और उसको मुलाकात भी कहना ठीक नहीं है, बस कटसी कॉल एक दूसरे को। तो लेकिन जो चीन की हरकतें हैं, इससे तो नहीं लगता है कि चीन बाज आने वाला है। उसकी जो अपनी अंदरूनी परेशानियाँ हैं वो तो अपनी जगह है ही, लेकिन जिस तरह की गुस्ताखी उसकी तरफ से ये फिर से हुई है, और जैसा आपने कहा कि हमारी सेनाएँ तो तैयार थी, पहले से हमें इस बात का अंदाजा था, क्योंकि अरुणाचल को लेकर के कुछ बयान भी बीच में चीन की तरफ से आए थे, तो उस लिहाज से हमारी सेना तैयार थी, ठीक-ठाक जवाब दिया, उनको वापस खदेड़ दिया। लेकिन क्या आने वाले दिनों में और इससे कुछ बड़ा करने की गुस्ताखी चीन कर सकता है और उसके लिए हमें तैयार रहना होगा?
बिल्कुल चौधरी साहब, इसमें कोई शक नहीं, बिल्कुल करेगा, क्योंकि अब वो उसकी हालात इंटरनल बहुत खराब हैं और किसी तरीके से वो अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए भारत से ज्यादा अच्छा उसके पास टारगेट नहीं। उसको पता है कि अगर कुछ रिलेशन भी थोड़े से खराब हुए, वो पहले ही खराब हैं, तो उसको तो डाइवर्ट अटेंशन करने का मौका मिल जाएगा, क्योंकि पीएलए और जो इनका ग्लोब, इनका जो न्यूज़पेपर है, वो एक प्रकार ऐसा प्रोजेक्ट करेगा कि भारत ने कुछ किया है और चीन ने इसका जम के मुकाबला किया है और जवाब दिया। तो एक प्रकार अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए वो अब जरूर करेगा। लद्दाख से अरुणाचल कहीं भी कर सकता है, ये नहीं अरुणाचल में करे, और जगह भी कर सकता है, और एक जगह नहीं दो तीन जगह कर सकता है। इसलिए हम चौकन्ने, और ये भी सच्चाई है कि हमारे पास सर्वेलेंस और का बहुत ज्यादा इक्विपमेंट है, हमारे पास ड्रोन भी है, यूएवी भी है, सैटेलाइट भी है, रियल टाइम इंटेलिजेंस भी हमको अमेरिका से भी मिल रहा है बेसिक एक्सचेंज कोऑपरेशन एग्रीमेंट करके। तो ये सच्चाई है कि चीन के ऊपर भरोसा तो कर ही नहीं सकते, और ये अभी से नहीं है, 2006 से यहाँ पर चार पांच बार हो चुका है जहां पर चीन ने कोशिश की आने की और ये यांगसे को पकड़ने की, और हरदम वो अनसक्सेसफुल रहा है। अगर आप देखें चंद एक समय में उन्नीस सौ बासठ में क्या किया था, चीन आया था, पर उन्नीस सौ सड़सठ के अंदर भारत ने उसको मुंह तोड़ जवाब दिया था नथुला और चोला में, जहां हमारे 40 जवान शहीद हुए थे, 400 से ज्यादा चीनियों को मार दिया था। तो भारत बदला हुआ भारत है, इसमें कोई शक नहीं। मगर चीन ने 2013 में डेपसांग में आया, 2014 में चुमर में आया, 2017 में डोकलम में आया, 2020 के अंदर वो जो था लद्दाख में 3 डिवीजन लेके आया, और अभी 2022 में 9 दिसंबर को उसने हिकामत की, की 300 जवान लेके यांगसे की पोस्ट को पकड़ने की कोशिश की, मगर वहां पर जब एलओसी क्रॉस किया तो भारत के जवानों ने मुंह तोड़ जवाब दिया, उनको पीछे ही नहीं हटना पड़ा, उनको बहुत कैजुअलिटी भी हुई। और मुझे लगता है ये समझ आनी चाहिए चीन को कि ये बदला हुआ भारत है, इसके जो लीडरशिप अभी जो मोदी की है वो बहुत बदली हुई। ये भी मैं अपने व्यूअर्स को बताना चाहूंगा कि ये लास्ट 8 से 10 साल में भारत ने बहुत ज्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया, ये भी कहीं ना कहीं चीन को जो है एक प्रकार से ठीक नहीं लग रहा। उनको लगता है कि ये भारत कुछ ना कुछ करने वाला है। उसको ये समझना चाहिए जब आप अपना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रहे थे तो भारत ने तो आपको कुछ नहीं कहा, आपने अपनी सड़कें बना ली, आपने अपनी रेलवे लाइन बना ली, ब्रिज। अब भारत इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रहा है लद्दाख से अरुणाचल, तो आप क्यों कर रहे हैं? कहीं ना कहीं ये ओली में जो हमारी अमेरिका के साथ स्ट्रेटेजिक अलायंस हो रही है, जिस प्रकार से हमारी एक्सरसाइज हुई है, वो भी कहीं ना कहीं इनको खटा रही थी। तो मुझे लगता है ओवरऑल कई बातें हैं, एक तो अटेंशन डाइवर्ट करना, एक भारत की कहीं छवि बढ़ना, एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप जो बनती नजर आ रही है भारत और अमेरिका की, उसके खिलाफ, और तीसरा इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे हम डेवलप करें, जैसे पहले दरबुक श्योक दौलत बेग ओल्ड रोड बनाई तो इसने ये ट्राई किया 3 डिवीजन लाने की, मगर ये सच्चाई है कि भारत की फौज तैयार है और ये अभी एक ही जगह नहीं, भारत को चौकन्ना रहना चाहिए। आने वाले समय में हो सकता है वो एक से ज्यादा जगह में भी ये कोशिश करे। चौधरी साहब।
सिवाच सर, जानकारी ये भी मिल रही है कि पिछले साल अक्टूबर में भी करीब 200 चीनी सैनिक इसी इलाके में घुसपैठ करने की कोशिश कर रहे थे और वो भी नाकाम किया गया था। ये अरुणाचल प्रदेश में इस तरह की जो घुसपैठ की कोशिशें हो रही हैं, इसके पीछे आप रीजन क्या मानते हैं? वो अरुणाचल पर अपना दावा करता है क्योंकि जो जानकारी है वो तो ये कि अरुणाचल का मामला सेटल हो गया था, क्योंकि तिब्बत को मान्यता दे दी गई थी तो अरुणाचल प्रदेश को चीन ने एक तरीके से मान लिया था कि ये भारत का इलाका है। इसके बावजूद इस तरह की गुस्ताखियां क्यों?
हाँ, इसमें कोई शक नहीं है कि अभी तो जो चीन है पूरे अरुणाचल प्रदेश को साउथ तिब्बत का हिस्सा मानता है। और ये भी सच्चाई है कि उन्नीस सौ बासठ में जब चीन भारत के अंदर आ गया था, अगर उसको लगता है कि अरुणाचल प्रदेश उसका इलाका है तो फिर वापस क्यों गया वो? वो वहां से वापस चला गया था। तो सच्चाई है अरुणाचल प्रदेश भारत का अटूट अंग है, मगर ये चाहता है कि भारत को प्रेशर में डालने के लिए जो कार्रवाई कर रहा है, जिस प्रकार से ये है पांच फिंगर जे और तिब्बत तो उसका पाम है, लद्दाख है, उसके बाद आपका नेपाल है, भूटान है, अरुणाचल प्रदेश है, ये एक प्रकार से वो समझता है, वो सारी फिंगर्स भी उसका हिस्सा है और कहीं ना कहीं वो प्रेशर टैक्टिक्स करता है। और ये सच्चाई है कि जो तवांग का इलाका है अरुणाचल प्रदेश में सबसे इंपॉर्टेंट है। उसकी वजह यही है कि एक तो वो रिलीजियस हब सेंटर है, दूसरा उसको लेने से इसको बड़ा आसान हो जाता है असम की तरफ आना और भूटान की तरफ जाना। इसी प्रकार से इसने भूटान में अगर आप देखें जो बातचीत हो रही है, पहले तो डोकलम की तरफ वेस्टर्न भूटान में ही आपस में डिस्प्यूट थी चीन और भूटान की, अब उसने ईस्टर्न लद्दाख में जो सैकाटांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जो तवांग से 50 किलोमीटर दूर है, उसको भी डिस्प्यूटेड एरिया बोला है, क्योंकि उससे वो साकाटांग के वाइल्ड सेंचुरी से भी वो तवांग में आ सकता है। तो तवांग एक जो ऐसा इंपॉर्टेंट डिफेंडेड एरिया है, अगर चीन इसको पकड़ता है तो उसके लिए बहुत सहूलियत होती है भारत में हमला करने का और असम की तरफ बढ़ने का। तो इसलिए ये बहुत जरूरी। और यांगसे इसके अंदर एक ऐसा इलाका है जहां पर भारत डोमिनेट कर रहा है, भारत के पास कब्जा ज्यादा है और भारत जो है चीन को एक प्रकार हरदम वहां पर दबाता है, तो उसको लेने की कोशिश कर रहा है। तो ये अक्टूबर में भी उन्होंने ये ट्राई किया, अब उन्होंने सोचा बर्फ पड़ गई है, हो सकता है भारत का रिएक्शन स्लो होगा या ट्रुप्स को कम कर दिया होगा। उसको ये नहीं पता कि भारत बिल्कुल चौकन्ना है और भारत के पास पुख्ता इंटेलिजेंस थी। ये नहीं कि अब क्योंकि हमारे पास ड्रोन्स भी हैं, यूएवी भी है, सैटेलाइट भी है और बाकी इंटेलिजेंस भी हमें मिलता है। तो ये सच्चाई है कि जिस प्रकार से सिचुएशन है, ये हम मान के चलें कि चीन मानने वाला नहीं है। ये चीन ट्राई करेगा, एक जगह नहीं दो तीन जगह, ये इसको सूट करता है ऐसे टाइम में, क्योंकि आज की तारीख में डोमेस्टिकली शी जिनपिंग घिरे हुए हैं और उनके पास कोई सोल्यूशन नहीं है। वो चाहते हैं कि किसी तरीके से अटेंशन डाइवर्ट करे और भारत में बहुत बड़ी बात नहीं करेगा, बहुत बड़ा हमला नहीं, ये छोटा मोटा जिससे ये दिखाए अपने लोगों को कि भारत के साथ उसके रिलेशन खराब हैं और अटेंशन को डाइवर्ट करे। चौधरी साहब।
सिवाच साहब, क्या भारत की सैन्य शक्ति और जो दूसरी तैयारियाँ हैं उनको लेकर के चीन को कोई गलतफहमी है? ऐसा तो हो नहीं सकता, क्योंकि चीन को भी जानकारी होगी कि हमारी तैयारियाँ क्या हैं, फिर भी वो सींग भिड़ाने की कोशिश क्यों कर रहा है?
हाँ, इसमें कोई शक नहीं कि अब चीन को भली भांति पता है कि भारत की शक्ति क्या है। जब वो तीन डिवीजन लेके आया था तो उसने सपने में नहीं सोचा था कि भारत विद इन वन मंथ इतनी जल्दी तीन डिवीजन से ज्यादा लेके लद्दाख में आ जाएगा। और यही नहीं कि भारत ने सबसे बेस्ट वेपन जो है M triple seven ultralight howitzer जो हमने अमेरिका से ली वो भी लगाया, के नाइन वज्रा भी लगाई, T seventy two, T ninety gun. अगर भारत की और चीन की शक्ति को हम कंपैरिजन करें तो चीन को भली भांति मालूम है कि भारत की जो आर्मी है वो बेटर ट्रेंड है, वेल मोटिवेटेड है और ऐसे इलाकों में रहने के काबिल है और बैटल हार्डन्ड है। चीन के ने की फौज ने 1979 के बाद लड़ाई नहीं लड़ी, वो भी एक छोटे वियतनाम कंट्री से लड़ी थी और मुंह की खानी पड़ी। भारत की जो वायु शक्ति और नेवल पावर है वो बहुत बड़ी एज है। भारत की जो जिस प्रकार से हमारे पास मिग 29, मिराज 2000, सुखोई 30 एम के आई, जगोर, और उसके बाद जब से हमारे पास राफेल आया है फाइव, फोर पॉइंट फाइव जनरेशन और अपाचे अटैक कैप्टन, बिल्कुल पलड़ा भारत की तरफ झुका हुआ है एयर पावर का। और सबसे इंपॉर्टेंट कटिंग एज है भारत की नेवी। भारत की जो नेवल पावर है उसकी शक्ति है, हम मलक्का स्ट्रेट को ब्लॉक कर सकते हैं। चीन 40 से 50 दिन के ज्यादा ऑयल नहीं है, उसको भी पता है ग्वादार का जो पोर्ट है अभी तक कमीशन नहीं हुआ है। तो अगर लड़ाई होती है तो भारत इसको निचोड़ देगा, ये इसको मालूम है। ऐसे में मुझे लगता नहीं कि उसको कोई शक है भारत की शक्ति में, मगर फिर भी वो चाहता है कि कुछ ना कुछ करके भारत को वो एक प्रकार से टेस्ट भी करता रहे, एक प्रकार से वो आपको डिफेंसिव भी रखे और कहीं ना कहीं ये अपने लोगों का माइंड भी डाइवर्ट करे और कहीं ना कहीं ये भी दिखाए कि अगर आप स्ट्रेटेजिक पार्टनर बनते हो अमेरिका का तो ये चीन को पसंद नहीं है। क्योंकि उसको एक और चीज लगती कि भारत एक ऐसा देश है जिसके रिलेशन अमेरिका से भी अच्छे हैं, रूस से भी अच्छे हैं और जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी भी ले रहा है और हर जगह अच्छा कर रहा है। उधर प्राइम मिनिस्टर मोदी की जो लीडरशिप है वो वर्ल्ड को पसंद है। तो ऐसे में जो शी जिनपिंग है वो मुझे लगता है एक प्रकार से हाइपर हो गए हैं, वो कुछ ना कुछ करेंगे। मगर ये मैं फिर अपने व्यूअर के थ्रू बताना चाहूंगा कि ये लास्ट टाइम नहीं है। चीन पे भरोसा करना बहुत मुश्किल है। चीन कुछ ना कुछ हरकतें करेगा और एक जगह नहीं दो तीन जगह आने वाले समय में करेगा। चौधरी साहब।
और सिवाच साहब, ये तो हम जानते हैं कि चाहे हमारा जो पश्चिमी सीमा का शत्रु है, और केवल पाकिस्तान नहीं बल्कि पाकिस्तान में बैठी हुई आतंकवादी जमातें, और अब तो जो तालिबान है और अलकायदा से जुड़े हुए जो तत्व हैं, उनकी भी कहीं ना कहीं यहाँ लिंक्स पाए गए हैं। तो पश्चिमी सीमा से भी खतरे हैं, पूर्वी सीमा से भी खतरे हैं। इन सब खतरों के मद्देनज़र जबकि ये गुस्ताखियां करते रहते हैं, घुसपैठ करते रहते हैं, वारदातें करने की कोशिश करते रहते हैं, हमारा जो डोमेस्टिक पॉलिटिक्स है, घरेलू जो राजनीति है, इसमें तुरंत बयानबाजी शुरू हो जाती है जब भी चीन या पाकिस्तान की तरफ से कोई इस तरह की गुस्ताखी, हिमाकत या दुस्साहस होता है। ये कितना सही और कितना गलत है?
देखो, जब बात आती है नेशनल सिक्योरिटी की तो भारत के देश से एक ही आवाज आनी चाहिए, ऑपोजिशन और गवर्नमेंट एक पेज पे होनी चाहिए। उनको समझना चाहिए, ऑपोजिशन को मैच्योरिटी दिखाएं। जब सुरक्षा के बारे में बात आए तो दो विचारधाराएं नहीं हो सकती देश के अंदर। देश का जो नेशनल इंटरेस्ट सबसे सर्वोपरि है, ये मुझे बार बार समझ आना चाहिए ऑपोजिशन को, ऐसा कुछ ना करे जो कि भारत के नेशनल इंटरेस्ट से खिलाफ। जब आप क्वेश्चन करते हैं, फिंगर उठाते हैं देश के लिए, तो कहीं ना कहीं आप देश को कमजोर कर रहे हैं, ये बात समझनी चाहिए। अब जो बातचीत आ रही है कि अब भारत के जो हमने अपनी, चाहे वेस्टर्न बॉर्डर है पाकिस्तान, वहां पर जो सिचुएशन है बिल्कुल खराब है। दस हजार से ज्यादा आतंकवादी बैठे हैं लश्कर तौबा जैश मोहम्मद के ट्रेनिंग एरिया लॉन्च पैड में। और जब से अफगानिस्तान में तालिबान की गवर्नमेंट आई है, वहां पर अलकायदा और इस्लामिक स्टेट खोरासन बहुत हावी हो गया है, और वहां पर लश्कर तौबा जैश मोहम्मद ने भी अपने ऑफिस खोल दिए। ये जो कुछ एक इंसिडेंट हुए हैं अभी भारत में, उससे लग रहा है कि इनके तार उनसे जुड़े हुए हैं। तो सच्चाई है, वेस्टर्न बॉर्डर जो है भारत का वो भी काफी एक प्रकार से एक्टिव रहेगा। ऊपर से जो चीन है, जिस प्रकार से उसने अक्टूबर में भी ये कुछ कार्रवाई करने की कोशिश की थी और अब दिसंबर में, और मुझे लगता है आने वाले समय में चीन फिर कर कोशिश करता रहेगा। तो मगर ये भी सच्चाई है, भारत को पता है, भारत इसके लिए तैयार है, भारत को दोनों तरफ लड़ने के लिए तैयार है, दो नहीं ढाई, वो कहते हैं ना, एक चीन की तरफ एक पाकिस्तान। अगर हमारे टेररिस्ट से भी को भी एक प्रकार से कार्रवाई करनी है तो उसको भी करेंगे। तो आज की तारीख में भारत की जो फौज है वो सक्षम है, तैयार है, मोटिवेटेड है, डिसिप्लिन है। वो चीन के साथ भी और पाकिस्तान के साथ भी। और हमें ये सब पता है कि अभी पाकिस्तान भी अपने टेररिस्ट को भेजने की कोशिश करता रहेगा, इसका हम हमारे पास इलाज है। और इसी प्रकार लद्दाख से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक चीन कुछ भी कर सकता है, कहीं भी कर सकता है। इसके लिए हमें चौकन्ना रहने की जरूरत है, जो हम हैं, इसमें कोई शक और सवाल नहीं। अगर चीन ऐसी कोई भी हरकत करेगा तो भारत ईंट का जवाब पत्थर से देगा, ये चीन को भी भली भांति मालूम है। चौधरी साहब।
सिवाच सर, जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भारत को हमेशा चौकन्ना रहना ही पड़ेगा, ये सिवाच सर का कहना है। और मैं आप लोगों को बता दूं कि ये ऐसा क्षेत्र है जहां पर ये वारदात हुई है, जहां सिवाच साहब खुद भी तैनात रहे हैं, इसलिए इस पूरे क्षेत्र के बारे में उनको बहुत अच्छे तरीके से जानकारी है। सिवाच सर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका जुड़ने के लिए। Thank you so much. नमस्कार।
मेहरबानी चौधरी साहब, जय हिंद।
जय हिंद सर।